शारुक खान ने अपनी फिल्मों में इटर्नल और परफेक्ट लवा बॉय की डेफिनिशन ही चेंज कर दी उन्होंने दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे और कुछ-कुछ होता है जैसी कई सारी रोमांटिक हिट्स दी है इतना कि उन्हें आज लोग बॉलिवुड में किंग ओफ रोमांस की नाम से इंचानते है पर अप एसार की अपने इस लवबॉय की इमिज से बाहरा कर अपने कैरेक्टर को नई इमिज देने वाले है जी हाँ अपनी अगली फिल्म हारी मैट सेजल में एसार की एक चीप फ्लोर्ट का रोल अदा कर रही है क्या? जी हाँ फिल्म का मेनी ट्रायल रिसेंटली रिलीस हुआ जहां हमें एसार की एक फीमेल की मिड्रिफ केरिस करते दिखे अब ऐसा तो एसार की ने पहले कभी नहीं किया इतना ही नहीं एसार की अब अपनी रोमांटिक राज जाडियन और राहुल वाली इमिज से बाहर निकल कर अपनी नई कैरेक्टर हारी में आने वाले है जहां वो एक चीप फ्लोर्ट का रोल निभाते दिखेंगे एसार की का कैरेक्टर हारी में सेजल के मिनी ट्रायल में अपनी कोस्टार को ये कह रहा है कि हारी का कैरेक्टर खराब है अब शारुक को इस नई डाइमेंशन में देखने के लिए तो हम काफी एक्साइटेड है और SRK का अपनी ही stereotype को break करके बाहर निकलना काफी interesting होगा फैंस ने तो SRK की perfect lover boy image को बखोवी पसंद किया है और अब देखना ये है कि उनके Harry वाले role को फैंस कितना पसंद करते है आपको क्या लगता है इस बारे में हमें इस दरूर बताएं कर दो